आप सभी का हमारे इस जैंकिन्स की सीरीज में और आज हम देखने वाले हैं पार्ट फिफ्ट अप्लिस जैंकिन्स सीरीज तो आज का जो एजेंडा होने वाला है पहले हम देखेंगे कैसे हम जॉप्स को शेडियूल करते हैं और सेकंड है पोल स्क्राइब तो पहले में आप सो तो पहले बात करते हैं शेडियो जाब अप्लिकेशन है जहां पर मैंने डिफरेंट डिफरेंट मेडिया साइट से उनको इंडिग्रेट कर रहा है अब मुझे क्या करना है जब कभी भी दस बजे जैसे टैन एम पूप तो क्या हो वहां से एक जॉप ट्र यह बहुत काम आता है शेडियो जॉप्स की जहां पर भी बात करें अगर आपको बैक अप लेना मॉनिट्रिंग करनी है या आप चाते हैं कि इस टाइम पर यह कुछ टास्क चले और उसके बाद भी स्टॉप हो जाए तो वह भी आप यहां पर शेडियो उत्र सकते हैं तो स और यहां पर मुझे फ्रेस्टाइल अभी चूज कर लेकर है और आगे हम देखेंगे पाइपलाइन के इसको शेडियो करते है इसका कंफिग्रेशन तो यहां पर आप जिब नीचे आएंगे तो विल्ट ट्रिगर करके एक आप्शन होगा वहां पर आपको बिल्ट पिरियो है वहां यहां पे, मैं हर मिनिट मीरि जुजाब होता रहां कि मैं यहां कर लेता हां 08 इश Donc का मतलब, यह सहला होग mentor 2 के लिए 2 में और अगर आप इसको और यहां देख सकते हैं और उसके बाद है मन्त और यह जैसे ही एक मिनिट होगा और जो यह आपका टाइम चल रहा है यह आपके कोई यहां पर आप यहां पर यहां पर ओपकर जाए लीट को जाएगा तो थोड़ा वेसे ही एक मिनिट होगा यह एक जोपर दरन सेट अप कर सकते हैं चलते हैं नेक्स टॉपिक पर हमारा है तो अब जो second topic है वो होने वाला poll scm और यहाँ पर हमें क्या करानी होती ही ट्रिगर करानी होती ही job let's suppose करते ही कि whenever there is a change in repo job will automatically trigger अब पहले वाली situation के अंदर क्या था हर minute minute के अंदर वो trigger हो रहा था तो हमारे यहां पर क्या हो रहा था build जो है build बार-बार हो रहा था हमारा जो भी application है वो बार-बार क्या हो रहा था नया नया package बनता जा रहा था मगर अब हम क्या चाते है जबी भी GitHub या कोई भी आपका SEM टूल हो वहां पर जैसे ही कोई code करके जैसे ही वहां पर कुछ changes आ है तो वो क्या हो यहां से trigger हो और trigger होके फिर वो build start करें ऐसा नहीं कि हर minute हो हर hour हो या week के अंदर एक बार हो हम ऐसा नहीं चाते अभी हम चाते क्या कभी भी change हो हमारे repo के अंदर तो job automatically trigger हो जाए तो चलते हैं और इसका भी hands on हम यहाँ पर देख लेते हैं तो यह आ गया है हम हमारे dashboard पर यह आ गया है हम हमारे dashboard पर फिर से बना लेते है एक new item एक नई job create कर लेते हैं तो आपको click करना है new items पर यहाँ पर हम लिग लेते है पोल SCM tool नाम से एक name दे लेते हैं और freestyle project की हम यहाँ पर choose कर लेते हैं तो जैसे ही आप उसे create करेंगे तो आपके पास यह configuration पूरा dashboard आ जाएगा अब चलते हैं नीचे सबसे पहले तो हमें क्या करना है source code management को यहाँ पर हमें paste कर देना जो भी आपका wrapper URL तो उसे हमें यहाँ पर paste कर देना है तो उसको paste करने के लिए यह link लेके dot get और इसके बाद हमें चलना है नीचे तो यहाँ पर एक option दिखेगा आपको poll scm तो यहाँ पर हम schedule कर लेते हैं अब इसे आपको save कर लेना है पो link मैं आपको description में दे दूँगा ताकि आप भी इसे बस अपने जो wrapper है उसमें आप इसे fork कर लेते हैं अब देखें वहाँ पर वो मेरा commit हो चुका है तो यहाँ आप देखेंगे मेरा तीसरा जो है वो भी शुरू होना वो शुरू हो चुका है तो आप यहाँ पर देखेंगे जो मेरा वहाँ पर जैसे मैंने कमेट किया यहाँ पर मेरा बिल्ड होना शुरू हो चुका है तो ऐसे करके हमारा पॉल सेम जो है वो वर्क करता है अब चलते हैं फिर से और देखते हैं क्या-क्या इंटर्व्यू कोशन हो सकते हैं अब हम देख लेते हैं कौन-कौन से इंटर्व्यू कुशन है जो कि इस वीडियो से पूछे जाया सकते हैं तो पहला है और हमें कमेंड में भी बताइएगा और हाव यू शेडियो जॉप्स तो कैसे शेडियो करना है वह हमने फर्स्ट के अंदर देखा था अब थर्ड है वाट इस वैब हुक्स तो वैब हुक्स के बारे में भी आप पढ़िएगा क्योंकि यह एक बहुत इंपर्टेंट चीज है जो कि अगर आप जो कभी भी पोल सेम करते हैं तो वैब हुक्स होता है वो बहुत इंपर्टेंट होता है अब लास में चलते हैं होमवक पर तो आपको यह होमवक करना है और आप चाहे तो आपनी एक खुद के रैपो बना के इस चीज को इंटिग्रेट कर सकते हैं तो अगर आपको कोई भी प्राउब्लम आती है तो आप हमें कमेंड में बताइब करना है हमारा जो जो जैंकिन से उसके साथ इसे इंटिग्रेट करना है तो आप इस होंवक को कीजिएगा अगर आपको कोई भी प्राउब्लम आती है तो आप हमें कमेंड में बता सकते हैं थैंक्स फॉर आप